प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
19 मार्च मंगलवार। पहला पाठ सामुएल का दूसरा ग्रंथ, अध्याय सात, वचन संख्याएँ चार से पाँच, बारह से चौदह और सोलह। प्रभु की वाणी नातान को यह कहती हुई सुनाई पड़ी, मेरे सेवक दाऊद के पास जाकर कहना, प्रभु यह कहता है, जब तुम्हारे दिन पूरे हो जाएँगे और तुम अपने पुरखों के साथ विश्राम करोगे तो मैं तुम्हारे पुत्र को तुम्हारा उत्तराधिकारी बनाऊँगा और उनका राज्य बनाए रखूँगा। वह मेरे आदर में एक मंदिर बनवाएगा और मैं उनका सिंहासन सदा के लिए सुदृढ़ बना दूँगा। मैं उसका पिता होऊँगा और वह मेरा पुत्र होगा। तुम्हारा वंश और तुम्हारा राज्य मेरे सामने बने रहेंगे और उनका सिंहासन अनंत काल तक सुदृढ़ रहेगा। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय एक वाक्य संख्या 16, 18 से 21 और 24। याकूब से मरियम का पति यूसुफ उत्पन्न हुआ और मरियम से यीशु उत्पन्न हुए जो मसीह कहलाते हैं। मसीह का जन्म इस प्रकार हुआ। उसकी माता मरियम की मंगनी यूसुफ से हुई थी, परंतु ऐसा हुआ कि उनके एक साथ रहने से पहले ही मरियम पवित्र आत्मा से गर्भवती हो गई।
उसका पति यूसुफ उसे चुपके से त्याग देने की सोच रहा था, क्योंकि वह धर्मी था और मरियम को बदनाम नहीं करना चाहता था। वह इस पर विचार कर ही रहा था कि उसे स्वप्न में प्रभु का दूत यह कहते हुए दिखाई दिया, हे यूसुफ, दाऊद की संतान, अपनी पत्नी मरियम को अपने यहाँ लाने से नहीं डरे, क्योंकि जो उसके गर्भ में है वह पवित्र आत्मा से है। वह पुत्र प्रसव करेगी और आप उसका नाम यीशु रखेंगे, क्योंकि वह अपने लोगों को उनके पापों से मुक्त करेगा। यह सब इसलिए हुआ जिससे नबी के मुख से प्रभु ने जो कहा था वह पूरा हो जाए। देखो, एक कुंवारी गर्भवती होगी और पुत्र प्रसव करेगी और उसका नाम इम्मानुएल रखा जाएगा, जिसका अर्थ है ईश्वर हमारे साथ है। यूसुफ नींद से उठकर प्रभु के दूत के आज्ञानुसार अपनी पत्नी को अपने यहाँ ले आया। यूसुफ का उससे तब तक संसर्ग नहीं हुआ जब तक उसने पुत्र प्रसव नहीं किया, और यूसुफ ने उसका नाम यीशु रखा। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज माता कलीसिया संत यूसुफ का पर्व दिवस मनाती है, जो कुंवारी माता मरियम का पति और यीशु का पालक पिता है। यदि हम यूसुफ के बारे में बाइबल में ढूंढेंगे तो कहीं भी ऐसा कोई विवरण नहीं मिलेगा जहां पर यूसुफ अपने शब्दों से कुछ कहते हैं, लेकिन बस हम उसे करता हुआ पाते हैं। वह ईश्वर की आज्ञा को मानता है और उसकी आज्ञा अनुसार उसका पालन करता है, और संभवतः इसी कारण यूसुफ को धर्मी माना जाता है। और आज के सुसमाचार में भी हम देखते हैं जहां पर सुसमाचार के रचयिता यूसुफ को धर्मी बताते हुए कहता है, उसका पति यूसुफ उसे चुपके से त्याग देने की सोच रहा था, क्योंकि वह धर्मी था और मरियम को बदनाम नहीं करना चाहता था। एक और हम देखते हैं कि यूसुफ बिना कुछ कहे बस अपने कार्यों को करते हुए धार्मिकता को प्राप्त करता है। तो हम अपने लिए एक सवाल ले सकते हैं कि ईश्वर की दृष्टि में धर्मी मनुष्य कौन है, या फिर दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि बाइबल किन लोगों को धार्मिक मानती है।
हमारे सामने बाइबल बहुत सारे उदाहरण प्रस्तुत करती है और उसके द्वारा हमें बताने की कोशिश करती है कि कौन सा मनुष्य ईश्वर की दृष्टिकोण में धर्मी बन सकता है और धर्मी होता है। सबसे बड़ा उदाहरण हमारे बीच में इब्राहिम के विषय में रखा जाता है, जो विश्वास के कारण धर्मी माना जाता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि बाइबल में बताए जाने वाली बातों में वही मनुष्य धर्मी बन सकता है जो असंभव लगने वाली बात और असंभव लगने वाली ईश्वरीय योजना पर विश्वास करता है। हम इब्राहिम के जीवन में देखते हैं, एक और ईश्वर उससे प्रतिज्ञा करता है कि उसकी संतानें आकाश के तारों के समान और समुद्र के बालू के समान होंगी, और दूसरी ओर ईश्वर उसकी परीक्षा लेते हुए अपने इकलौते पुत्र इसहाक को बलिदान के लिए उसे प्रेरित करता है। और बाद में देखते हैं कि ईश्वर अपनी प्रतिज्ञा को पूरी करता है, क्योंकि उसने पूरी तरह से ईश्वर पर निहित और ईश्वर पर केंद्रित अपने जीवन को जिया। इब्राहिम जानता था कि जिस ईश्वर ने उसे प्रतिज्ञा किया है वह उसके जीवन में उसे पूर्ण करेगा। और इसे हम आज के दूसरे पाठ में पाते हैं, जहां पर रोमियो के नाम संत पौलुस अपने पत्र के द्वारा हमारे सामने अपनी बातों को रखते हुए कहता है, इब्राहिम ने निराशाजनक परिस्थिति में भी आशा रखकर विश्वास किया और वह बहुत से राष्ट्रों का पिता बन गया, जैसा कि उससे कहा गया था, तेरे असंख्य वंशज होंगे। उस विश्वास के कारण ईश्वर ने उसे धार्मिक माना है। तो मनुष्य के जीवन में जब विश्वास आता है और विश्वास के द्वारा वह ईश्वर की योजना को अपने जीवन में पूरा करता है, तो वह ईश्वर की दृष्टि में धर्मी बन जाता है। और यही बात यूसुफ के जीवन में भी होता है। जैसे ही उसे संदेश मिलता है कि उनकी पत्नी जो अभी बनने वाली है वह गर्भ से है, वह उसका नाम बदनाम नहीं करना चाहता था। वह चुपके से उसका परित्याग करने की सोच रहा था और तभी स्वप्न में उसे प्रभु का दूत दिखाई देता है और उसे ईश्वरीय योजना के बारे में समझाता है। और योजना को समझते हुए, ईश्वर पर श्रद्धा रखते हुए वह उठता है और माता मरियम को अपने घर लेकर आता है और बालक को यीशु नाम देता है। और इसी कारण कलीसिया और आज के सुसमाचार के रचयिता यूसुफ को धर्मी कहकर पुकारता है। हम इब्रानियों के नाम पत्र अध्याय 11 वाक्य संख्या 6 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, विश्वास के अभाव में कोई ईश्वर का कृपा पात्र नहीं बन सकता है। वचन बहुत साफ है। वचन कहता है कि विश्वास के अभाव में कोई भी व्यक्ति ईश्वर का कृपा पात्र नहीं बन सकता है। और ईश्वर के प्रति कृपा पात्र बनने के लिए हमारे जीवन में विश्वास होना बहुत ज़रूरी है। और हमारी समझ में जो असंभव लगता है, जो ईश्वरीय योजना से पूर्ण है, उसे हमें अपने जीवन में स्वीकार करना है। हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी घटनाएँ होती हैं जिसे हम समझ नहीं पाते हैं। बहुत सारे ऐसे दुख मिलने लगते हैं जिसका अर्थ हम समझने में असमर्थ हो जाते हैं। लेकिन जब हम विश्वास के साथ उन सबों को स्वीकार करते हैं कि यह ईश्वर की ओर से है और मैं इसे सहर्ष स्वीकार करता हूं, तो हम देखते हैं हमारे जीवन में उसका अर्थ निकल कर आता है। हम जीवन की हर एक परिस्थिति में हम अपने आप को ढालने लग जाते हैं, ईश्वर की योजना को पहचानने लग जाते हैं। और यह ईश्वर का सबसे बड़ा प्रमाण है कि वह हमारे साथ में है। इसलिए इब्रानी के जो रचयिता हैं वो कहते हैं कि विश्वास के अभाव में कोई भी ईश्वर का कृपा पात्र नहीं बन सकता है। और यदि हमें ईश्वर का कृपा पात्र बनना है तो अपने जीवन में हमें विश्वास को लेकर आना है। हमारे सामने दूसरा सबसे बड़ा प्रमाण है उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय 7 में, जहां पर ईश्वर नूह को धर्मी पुरुष मानता है, क्योंकि उसने ईश्वर की आज्ञा को पालन किया है। ईश्वर ने जो कहा उसे पूरा किया है और इसलिए ईश्वर उसे धर्मी मानता है। हम रोमियों के नाम पत्र अध्याय 10 वाक्य संख्या 10 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, हृदय से विश्वास करने पर मनुष्य धर्मी बनता है। और यही बात हम इब्राहिम के जीवन में देखते हैं, नूह के जीवन में देखते हैं और यूसुफ के जीवन में देखते हैं, क्योंकि उन्होंने हृदय से ईश्वर के वचनों पर विश्वास किया और इसलिए वे ईश्वर की दृष्टिकोण में धार्मिक बन गए। आज हमारे लिए ज़रूरत है कि हम कैसे ईश्वर के वचन को अपने जीवन में स्वीकार करते हैं, उसे अंगीकृत करते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण बात है कि जो ईश्वर पर श्रद्धा रखता है वह मनुष्य धर्मी बनता है। हम स्तोत्र 112 वाक्य संख्या 1 में पढ़ते हैं, जहां पर हमें धर्मी की धन्यता के बारे में वचन को हमारे सामने रखा गया है। वचन कहता है, धन्य है वह मनुष्य जो प्रभु पर श्रद्धा रखता है। और उसी कारण, उसी श्रद्धा के कारण वह मनुष्य अपनी धार्मिकता को आगे बढ़ाता है, धार्मिकता का जीवन जीने लगता है।
तीसरा महत्वपूर्ण बात है, आज्ञा पालन के द्वारा मनुष्य अपने जीवन को धार्मिक बनाता है। हम पुनः स्तोत्र 112 वाक्य संख्या 1 से 2 के बीच में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, उसकी आज्ञाओं को हृदय से चाहता है, उसका वंश पृथ्वी पर फलेगा फूलेगा, धर्मियों की संतति को आशीर्वाद प्राप्त होगी। यहाँ पर आज के पर्व को यदि हम गहराई से देखेंगे तो संत जोसेफ के बारे में हमें यह बात मालूम होता है कि उसने ईश्वर की आज्ञा को पालन किया। एक बार जब वह सोचने लगता है कि वह चुपके से मरियम का परित्याग कर देगा, वहीं ईश्वर का दूत उसके स्वप्न में आता है और उसे ईश्वरीय योजना के बारे में बताता है और वह उस योजना को अपने जीवन में स्वीकार करता है और दूत के कहे हुए वचन के अनुसार मरियम को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करता है। हम संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय 5 में पढ़ते हैं, जहां पर पर्वत प्रवचन पर आशीर्वचनों को हमारे सामने रखा जाता है और प्रभु बहुत से आशीर्वचन हमारे सामने रखते हैं और उन आशीर्वचनों में दो आशीर्वचन ऐसे वचन हैं जो हमें धार्मिकता के लिए प्राप्त होती है। हमारे जीवन धन्य हो जाती है जब हम उस धार्मिकता को अपने जीवन में लागू करते हैं। पहली बात है जिसे हम संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय 5 वाक्य संख्या 7 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, धन्य है वे जो धार्मिकता के भूखे और प्यासे हैं, वे तृप्त किए जाएंगे। जब हम धार्मिकता के लिए भूखे और प्यासे होते हैं, भूखे और प्यासे विश्वास को लेकर के, श्रद्धा को लेकर के, ईश्वर के आज्ञा पालन को लेकर के जब हम भूखे प्यासे होते हैं, उसे अपने जीवन में लगातार प्रयोग करते हैं, उसे लगातार अंगीकृत करते हैं, तब हमारा जीवन धन्यता हो जाता है, धन्यता से भर जाता है। हम संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय 5 वाक्य संख्या 10 में दूसरा धार्मिकता के विषय में सुनते हैं, जहां पर वचन कहता है, धन्य हैं वे जो धार्मिकता के कारण अत्याचार सहते हैं, स्वर्ग राज उन्हीं का है। हम आए दिन अपने दैनिक जीवन में धार्मिकता के कारण जब अत्याचार सहते हैं, लोगों के तुच्छ वचनों को सुनते हैं, लोगों के तिरस्कार को स्वीकार करते हैं और बहुत सारे दुखों को सहने लगते हैं, तब हमें ईश्वर स्वर्ग राज देने का वचन देता है। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम लोग अपने जीवन में लगातार अपने कथनी पर केंद्रित होकर अपने जीवन को जीते हैं। हमें चाहिए कि हमें संत यूसुफ की भांति करनी पर केंद्रित होकर अपने जीवन को जिए, और जब हम ऐसा करने लगते हैं तो यूसुफ की भांति हम अपने आप को धर्मी बनाने लगते हैं। चालीसे के इस अवसर पर जब हम लोग प्रार्थना के द्वारा, त्याग, तपस्या और उपवास के द्वारा अपने धार्मिक जीवन को बढ़ाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो यह पर्व हमें विशेष रूप से बल देता है इस बात को समझने के लिए कि हमें कथनी से नहीं बल्कि करनी से अपने आप को धर्मी बनाना है। ईश्वर की आज्ञा को पालन करके, ईश्वर के वचन को अपने जीवन में अंगीकृत करके, प्रभु पर श्रद्धा रख के और ईश्वरीय योजना को अपने जीवन में लागू करके, जो योजना हमें संभवतः असंभव लगता है। आइए हम संत यूसुफ की मध्यस्थता द्वारा प्रार्थना करें कि वह अपने जैसा करने के माध्यम से हमें धर्मी बनने का बल प्रदान करें। हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, आज के इस पर्व दिवस के लिए। विशेष रूप से हम संत यूसुफ के जीवन के लिए धन्यवाद देते हैं, जो आज हमें कथनी से नहीं बल्कि करने से अपने आप के जीवन को अधिक से अधिक धार्मिक बनाने के लिए प्रेरणा कर रहा है। प्रभु, जिस योजना के लिए तूने यूसुफ को चुना, उस योजना को यूसुफ ने अपने जीवन में लागू किया और तेरे योजना को उसने अपने जीवन में अंगीकृत किया, विश्वास को लेकर के, भरोसे को लेकर के, श्रद्धा को लेकर के, आज्ञा पालन को लेकर के। प्रभु, जब हम आज और आने वाले दिनों में विशेष रूप से चालीसा के इस अवसर पर अपने आप के जीवन में उपवास, परहेज, प्रार्थना के द्वारा हम अपने जीवन को धर्मी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, प्रभु हमें विशेष बल दे कि हम कथनी से नहीं बल्कि करने से अपने आप के जीवन को अधिकाधिक धर्मी बना सके। हम यह प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।